हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरे चैनल पे आप सबका स्वागत है। रोज़ के नाश्ते में ज़रूर सभी ये सोचते हैं ना कि आज क्या बनाएँ, आज क्या बनाएँ, आज बच्चों को टिफ़िन में क्या दें या फिर शाम के नाश्ते में क्या बनाएँ। तो उस टाइम पे ना ये रेसिपी आपके बहुत काम आने वाली है। इतनी बढ़िया जो लगती है और बहुत ही आसानी से बन भी जाती है। बहुत ही कम तेल में इस रेसिपी को हम बनाने वाले हैं। तो आज हम बनाएँगे sevai का उपमा। बहुत ही टेस्टी उपमा बनने वाला है ये। तो चलिए फिर रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में एक छोटा चम्मच शुद्ध देसी घी लिया है। घी को मेल्ट होने देंगे, उसके बाद इसमें डालेंगे सेवई। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी सेवई लिया है। इसे ना मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट भूनेंगे। इसे ना हाई फ्लेम पे आपको नहीं भूनना, लो या फिर मीडियम फ्लेम पे इसे भूनेंगे। धीरे धीरे इसका कलर थोड़ा सा बस चेंज होगा, उतना ही इसे भूनना है। ये देखिए, यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से भून लिया है। तो यहाँ पर तो मैंने इसे घी में भूना है, आप चाहें तो रिफाइन ऑयल में भी थोड़ा सा इसे भून सकते हैं, पर घी में भूनने से ना सेवई का ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। तो अब इसे गैस को ऑफ़ करके दूसरे प्लेट में निकाल लेते हैं सारे सेवई को। हम देख सकते हैं इसका कलर इतना ही आपको चेंज होना चाहिए, ज़्यादा इसको ब्राउन नहीं करना है। तो सारी सेवई को निकाल लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैंने कढ़ाई में डाल दिया है कुछ मूंगफली के दाने। यहाँ पर मैंने तेल का यूज़ नहीं किया है, बस ऐसे ही इसे थोड़ा सा रोस्ट करना है। मूंगफली के दाने को दो से तीन मिनट रोस्ट करके निकाल लेंगे। उसके बाद एक चम्मच रिफाइन ऑयल डालेंगे। अब इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच सरसों के दाने, आधा छोटा चम्मच जीरा, एक छोटा चम्मच चने का दाल इसे डालेंगे, एक छोटा चम्मच उड़द का दाल इसे भी डाल देंगे। गैस का फ्लेम लो या मीडियम रखेंगे। आधा से एक मिनट इसे थोड़ा सा अच्छे से भूनेंगे। अब इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। आपको कितना तीखा पसंद है, कितना स्पाइसी बना रहे हैं उस हिसाब से यूज़ करिएगा। बारीक कटा हुआ एक प्याज उसे भी डाल देंगे और प्याज को थोड़ा सा गुलाबी होने तक अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पर ना आपको प्याज को ज़्यादा नहीं भूनना, बस थोड़ा सा इसका कलर चेंज हुआ इतना ही मैंने इसे भूना है। अब इसमें डालेंगे एक छोटी कटोरी मटर के दाने। यहाँ पर मैंने फ्रोजन मटर लिया है, आप कोई भी मटर ले सकते हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे, ये देखिए इस तरीके से। अब इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ टमाटर और वापस से सारी सब्जियों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप कितना स्पाइसी बना रहे हैं ना उस हिसाब से यूज़ करिएगा। मैंने यहाँ पर हरी मिर्च और लाल मिर्च दोनों का यूज़ किया है। एक पिंच हल्दी पाउडर थोड़ा सा बस मिक्स करेंगे। यहाँ पर अभी तक मैंने नमक नहीं डाला क्योंकि नमक मैं बाद में डालने वाली हूँ। अच्छे से मिक्स करेंगे। टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं तो अब इसमें पानी डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो कप पानी लिया है। इसमें पानी डालकर थोड़ा सा उबाल आने देते हैं। ये देखिए यहाँ पर इसमें उबाल आना स्टार्ट हो गया है। तो अब इसमें हमने जो भून कर सेवई रखा है ना उसे डाल देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी सेवई के लिए दो कप पानी लिया है।
अब इसमें नमक डालेंगे और अच्छे से मिला देंगे नमक डालकर। गैस का फ्लेम ना आपको मीडियम रखना है, हाई नहीं रखना है। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे ढक कर सात से आठ मिनट के लिए कुक होने देंगे। तो ध्यान रखिएगा, गैस का फ्लेम हाई नहीं रखिएगा, मीडियम या फिर लो रखिएगा। तो आप बिल्कुल इतना ही पानी डालिएगा तभी आपके ना जो उपमा है ये खिले खिले तैयार होते हैं। तो ये देखिए, अब यहाँ पर बहुत ही बढ़िया ये उपमा रेडी दिख रहा है। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो ये देखिए, इस तरीके से अच्छे से मिक्स करिए। अब इसमें ना मूंगफली के दाने डाल देंगे जो हमने रोस्ट करके पहले से निकाल के रखा है। इस टाइम पे ही इसे डालेंगे और वापस इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इस टाइम पे बारीक कटी हुई धनिया पत्ती भी इसमें डाल सकते हैं। इसे ना पाँच मिनट के लिए ऐसे ही थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे, उसके बाद सर्व करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर कितना बढ़िया हमारा सेवई का उपमा तैयार है, बिल्कुल खिला खिला, बिल्कुल परफेक्ट नाप से आपको इसमें पानी डालना है, तभी आपका ये सेवई का उपमा अच्छा तैयार होता है। देख सकते हैं ना कितना बढ़िया दिख रहा है। तो बच्चों के टिफ़िन में या फिर शाम के नाश्ते में या फिर सुबह के नाश्ते में इसे तैयार करिए, घर में सबको बहुत पसंद आता है। तो आज की ये sevai upma की रेसिपी कंप्लीट होती है। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं कोई ऐसी नई वीडियो डालूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचे। तो फिर मिलते हैं ऐसी वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.